आखिर कौन सी ताकत है जो राजस्थान में जो है हाई कोर्ट में मनुस्मृति को, मनु महाराज की मूर्ति को लगाए दे रहा है? वो कौन सी ताकत है जो केंद्रीय विश्वविद्यालय दिल्ली यूनिवर्सिटी में मनुस्मृति लागू करना चाहता है? असली लड़ाई उस सत्ता, उस विचारधारा से है। मनुस्मृति नहीं पढ़ेंगे तो उसको जलाएँगे कैसे? मनुस्मृति पढ़ना बहुत जरूरी है ताकि आप उसको जला सकें। सबसे ज़्यादा तो बाबा साहब के नाम का उपयोग भारतीय जनता पार्टी करती है। पंचजन्य जो है, जो आरएसएस का मुख्य पत्र है, उसमें तो इतना मोटा विशेषांक छाप दिया था बाबा साहब डॉक्टर। ये मूर्ति पर माला, विचारों पर ताला, इस कंसेप्ट पे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, भारतीय जनता पार्टी काम करती।
नमस्कार, मैं श्रवण कुमार, आप देख रहे हैं JANHit AWAZ और हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए ओम सुधा जी हैं, जो S C S T O B C संयुक्त मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। आइए इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि देश में जो इस समय उथल पुथल मचा है, देश में तमाम ऐसी विचारधाराएँ जो हैं वो चल रही हैं। क्या लग रहा है सर, जिस तरह से देश में PARLIAMENT से जिस तरह से बाबा साहब और छत्रपति साहू जी की मूर्ति हटा दी गई, उस पर आप लोगों ने सड़क पे नहीं उतरा, आम जनता तो सड़क पे उतरी।
ये बात उतनी तक नहीं है। अभी जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी में लॉ फैकल्टी में मनुस्मृति भी लागू करने का प्रस्ताव था। असल में क्या है कि भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ये तीसरी बार सत्ता में आए हैं, ये तीसरी बार आए हैं सत्ता में, और ये तीसरी बार आने का मतलब अब इनका डाउनफॉल है, अब ये नीचे जा रहे हैं। अब इनको क्या लगता है कि अब तो गए, लेकिन ये जो हिंदू राष्ट्र कथित रूप से बनाने का इनका सपना है वो अमली जामा ये नहीं पहना पाए हैं। ये जो हिंदू राष्ट्र कथित रूप से बनाना है ये तो बना नहीं पा रहे। अलग बात है कि इन, इनका जो हिंदू राष्ट्र है वो मूल रूप से हिंदू राष्ट्र नहीं बल्कि ब्राह्मण राष्ट्र है, जहां ब्राह्मणवाद का बोलबाला होगा, जहां मनुवाद का बोलबाला होगा। अगर मेरी बात गलत है तो ये मनुस्मृति क्यों लागू कराना चाहते हैं? अगर मेरी बात गलत है तो जय श्री राम का नारा संसद भवन में क्यों लग रहा है? हिंदू राष्ट्र का नारा संसद भवन में क्यों लग रहा है? ये तो संविधान के खिलाफ है। कायदे से होना ये चाहिए, अगर कोई व्यक्ति संसद भवन के अंदर किसी धर्म विशेष के राष्ट्र का नारा लगाता है, उसकी सदस्यता जिस समय वो शपथ लेता है उसी समय चली जानी चाहिए। वो इसका मतलब है वो व्यक्ति जो संसद भवन में जय श्री राम और हिंदू राष्ट्र की बात कर रहा है, खासतौर पे जो हिंदू राष्ट्र की बात कर रहा है, वो असंवैधानिक बात आप संविधान की शपथ लेकर कैसे कर सकते हैं? इसका मतलब आप डिजर्व नहीं करते हैं, आप सामान्य सदस्य भी PARLIAMENT का होने लायक नहीं, इनकी सदस्यता भंग होनी चाहिए। दूसरी बात, ये जो आप कह रहे हैं कि पूरी जो लड़ाई S C S T O B C की चल रही है, इसको किस नज़रिए से देखा जाए? क्या है कि हमारी लड़ाई जो है ना, बहुत हम लोगों ने नीचे से शुरू की है। लड़ाई हमने वहाँ से शुरू की है जब हमको पानी पीने का भी हक नहीं था, वहाँ से हमारी लड़ाई शुरू हुई है। जब हमको जानवर से भी बदतर समझा जाता था, सुअर और कुत्ते से भी बदतर समझा जाता था, हमारी लड़ाई वहाँ से मान्यवर कांस, मान्यवर बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ई रामास्वामी पेरियार जैसे लोगों ने उस लड़ाई को शुरू किया और आज इस देश में तीन सुप्रीम कोर्ट में जज भी हैं हमारे। तो हमारी लड़ाई ऐसे नहीं कि हम ऐसे ही लड़ रहे हैं, हमारी लड़ाई में जीत भी है।
सवाल हमारा ये था सर कि आ, कहा जाता है आमतौर पर कि जो कौम अपना इतिहास नहीं जानता वो इतिहास बनाने में सक्षम भी नहीं हो पाता है। ऐसे में चार तारीख को रिजल्ट आता है देश के लोकतंत्र का और तीन तारीख को छत्रपति साहू जी जो समाज के पुरोधा माने जाते हैं, बाबा साहब अंबेडकर जो इस देश के मार्गदर्शक माने जाते हैं, देश के राष्ट्र निर्माता माने जाते हैं, उनकी प्रतिमा को PARLIAMENT ग्राउंड से हटा दिया जाता है। ऐसे में जो देश की जनता है, जो बाबा साहब को असल में मानती है, वो सड़कों पर आकर आंदोलन करती है। लेकिन जो अपने आप को नेता मानते हैं, जो S C S T O B C के रहनुमा मानते हैं, वो सड़कों पर आकर जन आंदोलन नहीं करते हैं। उसको लेकर मेरा आपसे सवाल है कि आप क्या कहेंगे?
मैं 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 इस बात को भी नहीं मानता हूं कि नेताओं ने भी नहीं कहा। हर नेता ने कहा, JANTAR MANTAR पे PROTEST हो रहा था, पूरे देश भर में PROTEST हुआ है। ऐसा थोड़ा है कि किसी को स्वीकार है, लेकिन उस सत्ता के खेल को समझना पड़ेगा कि आखिर वो कौन सी ताकत है जो बाबा साहब की मूर्ति तक से जिनको नफरत है। आखिर कौन सी ताकत है जो राजस्थान में जो है हाई कोर्ट में मनुस्मृति को, मनु महाराज की मूर्ति को लगाए दे रहा है। वो कौन सी ताकत है जो केंद्रीय विश्वविद्यालय दिल्ली यूनिवर्सिटी में मनुस्मृति लागू करना चाहता है। असली लड़ाई उस सत्ता, उस विचारधारा से है और हम लोग उस विचारधारा के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे हैं और उस विचारधारा के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए हम लोग कीमत भी चुका रहे हैं। मेरे ही ऊपर छब्बीस सत्ताईस मामले दर्ज हैं, मुकदमे दर्ज हैं, सारे समाज के मामले दर्ज हैं, समाज के लिए लड़ने के मामले दर्ज हैं।
क्या लग रहा है कि जो जिस मनुस्मृति में S C S T O B C की जो भागीदारी होती है उससे वंचित रखा जाता है, क्या लग रहा है कि देश के लोगों को मनुस्मृति पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए?
बिल्कुल पढ़ना चाहिए, सबको मनुस्मृति पढ़ना चाहिए। मनुस्मृति को पढ़ेंगे नहीं तो कैसे आपको समझ में आएगा कि इसके ऊपर मूत्र मूत्र विसर्जन करना है। मनुस्मृति नहीं पढ़ेंगे तो उसको जलाएंगे कैसे?
मनुस्मृति पढ़ना बहुत ज़रूरी है ताकि आप उसको जला सकें। मैं चाहता हूँ तमाम लोग मनुस्मृति पढ़ें, इस देश के तमाम लोग मनुस्मृति पढ़ें, ज़रूर पढ़ें। ख़ास तौर पे S C S T O B C के लोगों को तो मनुस्मृति पढ़ना ही चाहिए और उसके 10-20 श्लोक कंठस्थ होने चाहिए, ताकि जब कोई हिंदू राष्ट्र की बात करे, मनुस्मृति की बात करे, तो उदाहरण समेत व्याख्या देकर समझाया जा सके कि मनुस्मृति पर थूक फेंकने की जरूरत क्यों है, मनुस्मृति पर चप्पल रखने की जरूरत क्यों है, मनुस्मृति को जलाने की जरूरत क्यों है, बाबा साहब ने मनुस्मृति को क्यों जलाया था। तो मनुस्मृति तो बिल्कुल पढ़ना चाहिए, लेकिन विश्वविद्यालय में पाठ्यक्रम के रूप में पढ़ना और मनुस्मृति को समझने के लिए, जानने के लिए पढ़ना, दोनों में एक अंतर है। आप सरकार जो है मनुस्मृति को, को पाठ्यक्रम में शामिल करती है, इसका मतलब है उसका एक्सेप्टेंस कराती है। तो दोनों बातों में अंतर है। मनुस्मृति पढ़ना चाहिए लेकिन उसको पाठ्यक्रम में नहीं डालना चाहिए।
पा, पाठ्यक्रम वो सीढ़ी है जहाँ से मानव जीवन का विकास होता है और मनुस्मृति वो किताब है जो मानव जीवन के जो विकास है उसको रोक कर रखती है। इसलिए आप कह रहे हैं कि उसको मतलब आमतौर पर पढ़ना चाहिए। जो कालांतर में घटनाएँ घटी हैं, जिस तरह से S C S T O B C पर, उसमें तमाम ऐसे चीज़ें हैं जो करने से मना करती हैं, पढ़ने से मना करती हैं, तमाम ऐसी चीज़ें हैं। तो मैं सवाल एक और आपसे करूँगा सर, इस समय आपका चेहरा काफ़ी चर्चित हो रहा है सोशल मीडिया पे। आप दिल्ली में आगामी विधानसभा का चुनाव होने वाले हैं, आप उस कौन सी सीट से चुनाव लड़ने वाले हैं?
नहीं, सीट का तो पता नहीं है, लेकिन आ, समाज चाहता है कि हम इस बार विधानसभा चुनाव लड़ें। समाज चाहता है कि चुनावी राजनीति में आए और मैं भी संसदीय लोकतंत्र में यकीन रखता हूँ। मैं भी चाहता हूँ कि समाज अगर चाहता है मुझे कि मैं चुनाव लड़कर विधानसभा पहुँचूँ तो मैं चुनाव जरूर लड़ूंगा, विधानसभा जरूर पहुँचूंगा और समाज का जो विश्वास है उसको कभी टूटने भी नहीं दूंगा। अभी समाज के लोगों के साथ, अपने लोगों के साथ, दोस्तों मित्रों के साथ, मिशनरी साथियों के साथ, आंदोलनकारी साथियों के साथ विचार विमर्श कर चल रही है, चर्चा चल रही है। जैसे ही हम लोग तय करेंगे चीज़ों को साथियों के साथ, हम एक प्रेस मीट करके हम लोगों को बाकायदे बताएंगे। और हमारी प्रेस मीट में कोई जो है ए एन आई और रिपब्लिक जी न्यूज़ नहीं होता है। हम ये BAHUJNA MEDIA के भरोसे जो है काम करते हैं। तो BAHUJNA MEDIA को बुलाकर बाकायदे सबके सामने घोषणा की जाएगी कि हम कहाँ से चुनाव लड़ेंगे, कैसे चुनाव लड़ेंगे, किस पार्टी से चुनाव लड़ेंगे, कैसे क्या तैयारी हुई, पूरी चर्चा की जी।
ऐसे में एक एक लास्ट सवाल आपसे कि सर, जिस तरह से हमने सोशल मीडिया पे भी देखता हूँ, कमेंट काफ़ी पढ़ता हूँ, तो उसमें कमेंट आते हैं लोगों का कि जो आज के नेता हैं, S C S T O B C के जो नेता हैं, वो कहीं ना कहीं जो बहुजन महापुरुष हैं उनको चुनाव के दौरान ऐसे तो आमतौर की ज़िंदगी में उनको पकड़ते हैं और चुनाव के दौरान आम जनता को परोसने का काम करते हैं और फिर जब परोस लेते हैं, जिनकी जब जैसे सत्ता आती है, लेकिन उनके विचारों पर काम नहीं करते हैं।
नहीं, ये तो तमाम राजनीतिक दल ऐसा करती है। बाबा साहब के नाम का उपयोग सबसे ज़्यादा तो बाबा साहब के नाम का उपयोग भारतीय जनता पार्टी करती है। पंचजन्य जो है, जो आरएसएस का मुख्य पत्र है, उसमें तो इतना मोटा विशेषांक छाप दिया था बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का। मूर्ति पर माला, विचारों पर ताला, इस कंसेप्ट इस कंसेप्ट पे मूर्ति पर माला, विचारों पर ताला, इस कंसेप्ट पे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, भारतीय जनता पार्टी काम करती है। तो मूर्ति और उस पर चर्चा बाबा साहब पे करेगा, चुनाव में तो और ज्यादा करेगा, तो ये तो करती है। लेकिन असली चीज है विचार। जो समाज के लोग हैं, जो हम जैसे लोग हैं, हम लोग विचार पर बात करते हैं। बाबा साहब का जो विचार है, समतामूलक समाज का विचार, बंधुत्व का विचार, सबको समान न्याय का विचार, इस विचार पर बात हो, सबको समान अवसर मिले, सबको मनुष्य समझा जाए, जाति के आधार पर किसी को नीचा और किसी को ऊंचा नहीं समझा जाए। कोई मुंह से पैदा हुआ है, कोई कहीं और से पैदा हुआ एक जगह, जो समान प्रक्रिया है पैदा होने को वही मानी जाए।
ऐसे में आपका एक सवाल था कि आज जिस तरह से देखा जाए तो जय भीम के नारे और बाबा साहब का जो दिया संविधान है इस देश को, वो PARLIAMENT से लेके मतलब बात किया जाए आमतौर पर तो सड़क से लेके संसद भवन तक लहरा रहा है। लेकिन अगर एक स्तर पर देखा जाए तो बीजेपी हो चाहे वो CONGRESS हो, बाबा साहब का संविधान और जय भीम के नारे लगाती है। लेकिन आज अगर बात किया जाए जिस तरह से अल्पसंख्यक के साथ मॉब लिंचिंग हो रही है, चाहे S C S T O B C के समाज के साथ जिस तरह से महिलाओं को उत्पीड़न किया जा रहा है, लेकिन दोनों पार्टी, INDIA गठबंधन हो चाहे बीजेपी हो, उस पर एक भी ना ट्वीट करती है ना कोई बयान देती है।
देखिए, दोनों बड़े राजनीतिक दल हैं, किसी को अमित शाह संभालते हैं, किसी को राहुल गांधी संभालते हैं। हम जैसे छोटे लोग उस पर क्या कहें। हम जैसे लोग, जो हम लोग छोटा सा बाबा साहब के चरणों की हम लोग एक छोटी सी धूल हैं, बाबा साहब के चरणों का एक छोटा सा कण है हम। हम बाबा साहब ने जो मिशन दिया है, जो उनका एहसान है हमारी ज़िंदगी पर कि कुत्ता और सुअर से बदलकर हमें इंसान का दर्जा दिलाया बाबा साहब ने, उनके मिशन के लिए हम लोग अपनी लड़ाई में लड़े लगे हुए हैं, लड़ते रहेंगे। संसद तक लड़ी जाएगी, विधानसभा तक लड़ी जाएगी। इस लड़ाई को हम हर कीमत पर कलम से लड़नी पड़े, तलवार से लड़नी पड़े, हम इस लड़ाई को लड़ते रहेंगे।